हेलो प्यारे बच्चों, चलिए आज पढ़ते हैं The Fun They Had lesson के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को, जो कि क्लास नाइन्थ की मेन कोर्स बुक बीहाइव का फर्स्ट लेसन है और इसे लिखा है आइजैक आसिमोव ने। तो इसके क्वेश्चंस एंड आंसर्स को आप अच्छे से समझ लीजिए ताकि आप इन्हें आसानी से लर्न कर सकें। तो चलिए देखते हैं first question. What did Margie write in her diary? इसका मतलब है मार्गी ने अपनी डायरी में क्या लिखा। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, Margie wrote in her diary on the page headed seventeenth May 2157 about the real book that Tommy had found. Means Margie ने उस डेट को लिखा जिस दिन उसने डायरी लिखी। ये डेट थी सेवनटीन्थ मई 2157 और उसने असली बुक के बारे में लिखा जो कि टॉमी को मिली थी। Next question is, what is a tele book? Means tele book क्या है? और इसका आंसर है, a tele book is a book that can be read on screen. Tele book वह पुस्तक है, वह बुक है जिसे स्क्रीन पर पढ़ा जा सकता है। अगला Question है, what kind of teachers did Margie and Tommy have? Means Margie and Tommy के शिक्षक कैसे थे? और इसका आंसर है, Margie and Tommy had mechanical teachers. Means Margie and Tommy के जो शिक्षक थे वे मैकेनिकल थे, मीन्स वे यांत्रिक शिक्षक थे। अगला Question है, how old are Margie and Tommy? Means Margie and Tommy की उम्र क्या थी? और इसका आंसर है, Margie is eleven and Tommy is thirteen years old. Margie eleven years की थी और टॉमी थर्टीन ईयर्स का था। Next question is, had Margie ever seen a book before? Means क्या मार्गी ने इसके पहले कभी कोई बुक देखी थी? और ये हेल्पिंग वर्ब से Question स्टार्ट है, इसलिए इसका आंसर या तो यस होगा या नो। तो इसका आंसर है no, Margie had never seen a book before. Means Margie ने इससे पहले कभी भी कोई बुक नहीं देखी थी।
चलिए देखते हैं अगले Question को। What things about the book did she find strange? Means book के बारे में वह कौन सी चीज़ें अनोखी पाती है। स्ट्रेंज मीन्स अनोखी। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, she found these strange things about the book. Book के बारे में वह इन बातों को अनोखा पाती है। इसका फर्स्ट पॉइंट आप लिखेंगे, the book had yellow and wrinkled page. इसका मतलब है जो बुक थी उसके पृष्ठ येलो मीन्स पीले रंग के थे और रिंकल्ड मीन्स सिकुड़े हुए थे। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो आप लिखेंगे, the words of the book were still, they didn't move. Means जो बुक के शब्द थे वे स्थिर थे और हिलडुल नहीं रहे थे। और it was a real book, यह एक असली बुक थी। Next question, where was Margie's school? Did she have any classmates? Means Margie का स्कूल कहाँ पर था और क्या उसके कोई क्लासमेट्स मीन्स सहपाठी थे? तो इसका आंसर है, Margie's school was just next to her bedroom. Margie का स्कूल उसके बेडरूम के बिल्कुल बाजू से था। And no she did not have any classmate. उसका कोई भी सहपाठी नहीं था। Next question, what subjects did Margie and Tommy learn? Means Margie and Tommy कौन से विषय पढ़ते हैं? And answer is, Margie learned geography and mathematics and Tommy learned history and mathematics. Means Margie भूगोल और गणित विषय पढ़ती है और टॉमी हिस्ट्री और गणित विषय को पढ़ता है। तो प्यारे बच्चों, ये थे लेसन वन के Question Answers. आप इनको याद करना स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे और अन्य लेसन्स के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को। Stay tuned, have a good day.